Hello guys, welcome to another video of stock market. Friends, Themis Medicare की ओर से सितंबर क्वार्टर की फाइनेंशियल रिजल्ट पेश हो चुका है। आज के इस वीडियो में एनालिसिस करेंगे। स्टैंड अलोन कंसोलिडेटेड दोनों रिजल्ट आउट हो चुका है जो कि हम लोग कवर करेंगे। और पहले गाइज हम लोग कंसोलिडेटेड फाइनेंशियल रिजल्ट को कवर करेंगे, जो कि गाइज नंबर्स अगर देखा जाए तो लैक्स में दिए गए हैं। इनकम है 107 करोड़ का, पिछले क्वार्टर में 97.3 करोड़ का, सितंबर 22 क्वार्टर में 92.9 करोड़ का इनकम है। Quarter on quarter year on year में इंक्रीज किया है। एक्सपेंसेस 97.4 करोड़ का, पिछले क्वार्टर में 80.4 करोड़ का और सितंबर 22 क्वार्टर में 70 74.5 करोड़ का एक्सपेंस हुआ था। Quarter on quarter year on year में इंक्रीज है, लेकिन एक्सपेंसेस बहुत ज़्यादा उसका प्रॉफिट में फॉल हुआ है, जो कि ऑपरेटिंग प्रॉफिट है 13.9 करोड़ का, पिछले क्वार्टर में 22.5 करोड़ का और सितंबर 22 क्वार्टर में 22.6 करोड़ का ऑपरेटिंग प्रॉफिट है। Quarter on quarter year on year दोनों में गिरावट देखने को मिल रहा है। नेट प्रॉफिट कंपनी का है 11.3 करोड़ का, पिछले क्वार्टर में 18 करोड़ का, सितंबर 22 क्वार्टर में 17.7 करोड़ का नेट प्रॉफिट है। Quarter on quarter year on year दोनों में डिक्रीज किया है। ईपीएस 12.28 रुपीज़ का quarter on quarter year on year में डिक्रीज किया है। तो गाइस कंपनी का इनकम में तो तेजी है, लेकिन एक्सपेंसेस बहुत ज़्यादा होने के कारण कंपनी के प्रॉफिट में फॉल देखने को मिल रही है। तो कह सकते हैं कंपनी एवरेज रिजल्ट पेश किया है। अगर हम स्टैंड अलोन कवर करें, इनकम में 107 करोड़ का, पिछले क्वार्टर में 97.3 करोड़ का, सितंबर 22 क्वार्टर में 92.9 करोड़ का इनकम है। Quarter on quarter year on year दोनों में इंक्रीज किया है। एक्सपेंसेस 97.4 करोड़ का, पिछले क्वार्टर में 80.4 करोड़ का और सितंबर 22 क्वार्टर में 74.5 करोड़ का एक्सपेंस हुआ था, जो कि क्वार्टर ऑन क्वार्टर ईयर में बहुत ज़्यादा, ईयर ऑन ईयर में बहुत ज़्यादा एक्सपेंस किया गया, जिसके कारण कंपनी का प्रॉफिट बहुत ज़्यादा फॉल हुआ है। ऑपरेटिंग प्रॉफिट है कंपनी का इस बार का अगर देखिएगा तो 5.9.7 करोड़ का है, पिछले क्वार्टर में 16.8 करोड़ का और सितंबर 22 क्वार्टर में 18.3 करोड़ का ऑपरेटिंग प्रॉफिट है। Quarter on quarter year on year में डाउन देखने को मिला है। नेट प्रॉफिट 7 करोड़ का, पिछले क्वार्टर में 12.5 करोड़ का, सितंबर 22 क्वार्टर में 13.5 करोड़ का नेट प्रॉफिट है। Quarter on quarter year on year दोनों में डिक्रीज किया है। ईपीएस 7.7 रुपीज़ का quarter on quarter year on year दोनों में फॉल देखने को मिल रही है। तो गाइस कंपनी का ओवरऑल रिजल्ट अगर देखिएगा तो एवरेज है, क्योंकि इनकम में तेजी है लेकिन एक्सपेंसेस ज़्यादा होने के कारण प्रॉफिट में डाउन हो रहा है। तो अब देखना ये कि मंडे को कंपनी किस तरह के मार्केट में ले सकता है, क्या ले सकता है, पॉजिटिव लेती है या फिर निगेटिव। तो हम लोग जो है वीडियो कहीं पर एंड करते हैं। अगर कोई डाउट है कमेंट बॉक्स में पूछे। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। बाय।